श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तो दोस्तो ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यदा प्रभावित करती है और उसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पराक्रम स्थान से गोचर करेंगे यानि चंद्रमा थर्ड हाउस में रहेंगे जो आपके पराक्रम में बढ़ुतरी करने वाला है जी हाँ इस समय में आप स्वस्तर होगे और मस्तर होगे बिमारियों से आप दूर ही रहोगे इस समय में आपकी शरीर की उर्जा भी बहुत ज्यादा रहेगी और आपकी काम करने की गती भी बढ़ेगी इस समय में उन लोगों को सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है जो अपना व्यापार छोटी छोटी यात्राओं से करते है चंद्रमा की नवम भाव पर दुष्टी होने से दिन आप के लिए भागेशाली रहने वाला है लेकिन चंद्रमा पराक्रम ख्षेतर में गोचर कर रहे है उस वज़े से आपको लगन से काम करना पड़ेगा और मेहनत भी कापी करनी पड़ सकती है व्यापारियों को इस समय में निवेश करने से लाब होने वाला है अगर students की बात करते हैं, विद्यारतियों की बात करते हैं, तो इस समय में students को इस दिन खास ध्यान रखना होगा, इस समय में आप भागे की भरोसे बिलकुल भी ना बैठे, जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा, students की लिए समय वैसे वैसे अच्छा होता जाएगा, अगर personal life की ब का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा, और पांच अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तों ये राशी फल चंडर राशी पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी personal कुंडली में बाकी ग्रहों की position कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी परियनाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा आच्छे रहेगा,